नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर सतीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। सरसों की बिजाई के समय बेमौसमी बारिश से सरसों की बिजाई लेट हुई। कई भाइयों को तो दोबारा भी बिजाई करनी पड़ी, कईयों ने उसी में पानी देकर बीज का छट्टा मार दिया, कईयों का जमाव थोड़ा सा कम रह गया, कईयों का ठीक रहा दोबारा बिजाई करने से। लेकिन दोस्तों, हमें सरसों की भरपूर पैदावार लेने के लिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। हमारी फसल को किसी भी प्रकार की अब कोई भी कमी महसूस ना हो, जिस चीज़ की ज़रूरत जब हो उस समय उसको प्राप्त हो जाए। sarson ki kheti में 25 से लेके 35 दिन की फसल में कुछ काम ऐसे होते हैं जिससे बम्पर पैदावार की नींव पड़ जाती है। नींव मजबूत होगी तो बिल्डिंग भी मजबूत होगी। फुटाव, बढ़वार, हरियाली बढ़ती है, उसकी टहनियाँ बढ़ती हैं। तो आज की हमारी वीडियो का डिस्कशन का विषय यही रहेगा कि सिंचाई का समय क्या है, कितनी सिंचाइयाँ देनी है, खरपतवार क्या करें, कीट, इंसेक्ट, इस समय कौन सा कीट नुकसान कर सकता है, और खाद, sulfur और ऐसे कौन से ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारी फसल की बढ़वार के लिए, फुटाव के लिए, हरियाली के लिए सहायक हो सकते हैं। तो हम उन न्यूट्रिएंट्स को अब दे सकते हैं, स्प्रे में दे सकते हैं। कितने देने चाहिए, कब देने चाहिए, मेरा एक पेट फार्मूला है, क्या खर्चा आएगा, क्या फ़ायदा होगा, सब डिटेल में बात करेंगे। जब फसल लगभग आठ पत्ते वाली स्टेज पर होती है तो नई टहनियाँ निकलनी शुरू होती हैं। पहली सिंचाई हल्की ज़मीन में 20 से 25 दिन की फसल पर और भारी ज़मीन में 25 से 30 दिन की फसल पर ज़रूरी होती है। इस स्टेज पर पानी देने से जड़ों की गहराई ज़्यादा होएगी और जो भी खाद न्यूट्रिएंट हमने दी है वो जड़ों के नज़दीक पहुंचेगी और अच्छी तरह से जड़ों के द्वारा पौधों को अवेलेबल हो जाएगी। अब ध्यान रखना है, पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना, हल्की सिंचाई करनी है। बाद में जब फूल आने शुरू हो जाएं, फलियां बननी शुरू हो जाएं और दाने भरने शुरू हो जाएं, तब भी फसल को पानी की कमी महसूस नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी ज़मीन हल्की है तो पानी देने के दो तीन दिन बाद और भारी है तो चार पाँच दिन बाद गीली बत्तर पर 40 से 45 किलो urea का छिट्टा जरूर दें। urea पानी में घुलकर जड़ों के द्वारा पौधों को मिल जाएगा तो बढ़वार अच्छी होगी, फुटाव व हरियाली भी अच्छी होगी। और अगर आपने बुआई के समय सिंगल सुपर फास्फेट के दो बैग डाले हैं तो अब देने की ज़रूरत नहीं है। bentonite sulfur पहले डाल चुके हैं तो अब sulfur की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर sulfur अभी तक नहीं डाला है तो 80-90 परसेंट वाला पाउडर वाला sulfur आता है ना, जो चार से पाँच किलो प्रति एकड़ ज़रूर डालें। sulfur जो है ना, तेल वाली फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी है। जो तेल में खुशबू होती है, जो तीखापन होता है, वो sulfur के कारण ही होता है। क्वालिटी भी बढ़ती है, पैदावार भी बढ़ती है।
अब सरसों में कुछ कीट भी अटैक करते हैं, इस टाइम करते हैं। उनमें से एक है mustard सॉफ्लाई। ये पत्तों में गोल गोल छोटे छोटे सुराख कर देता है, क्लियर दिखते हैं, दूर से भी दिखते हैं। ज़्यादा प्रकोप होने पर पत्ते भी खा जाता है, नुकसान ज़्यादा हो जाता है, इसका भी ध्यान रखें। हल्की से हल्की कोई भी इंसेक्टिसाइड से कंट्रोल हो जाता है, जैसे chlorocyper आता है पचास परसेंट प्लस पाँच परसेंट वाला, या deltamethrine आता है, डेसिस आता है, या alfamethrine आता है। सौ से डेढ़ सौ मिलीलीटर डेढ़ सौ लीटर पानी में स्प्रे करने से कंट्रोल हो जाएगा। अब खरपतवार खेत में उगी जाते हैं, तो सरसों में कोई भी खरपतवार नाशक का स्प्रे हम ज़्यादा नहीं करते। इस समय जो छोटे छोटे खरपतवार दिख रहे हैं उन्हें निराई गुड़ाई से कंट्रोल करें। एक फ़ायदा और होगा, पानी देने के बाद जब खेत में खुरपा या कसोला चलेगा ना, तो मिट्टी भुरभुरी भी होएगी, हवा का आवागमन बढ़ेगा, तो हमारी फसल का फुटाव भी भरपूर होगा। और अगला पानी आपने निराई गुड़ाई के तीन हफ्ते बाद ही देना है, ये ध्यान रखें। सरसों की फसल पर एक तेले का अटैक आता है, वो फूलों के आने पर ठंड में आता है। और बीमारी भी जैसे अल्टरनेरिया ब्लाइट है जो पत्तों पर धब्बे के रूप में आती है, डाउनी मिल्ड्यू या वाइट रस्ट है जो टहनी फूलों पर सफ़ेद पाउडर होता है, अभी नहीं आएगा, उसके लिए ज़्यादा नमी चाहिए, बारिश आने पर या धुंध आने पर हो सकती है, अभी कोई चांस नहीं है।
मैंने एक बात जो शुरू में कही थी कि कौन से ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारी फसल की फोटोसिंथेसिस को, बढ़वार को, फुटाव को बढ़ाएंगे, टहनियाँ ज़्यादा लेके आएंगे। तो मैं आज आपको अपना पेट फार्मूला बताता हूँ। तीन चार न्यूट्रिएंट्स का घोल अलग अलग बनाकर बाद में टैंकी में मिक्स कर स्प्रे करना है। खर्चा डेढ़ सौ दो सौ रुपये प्रति एकड़ से ज़्यादा नहीं आएगा। तो क्या करना है, 700 ग्राम zinc sulphate ले लो 33% वाला, या फिर 100 ग्राम ले लो zinc चिलेटेड, खर्चा साठ रुपये से ज़्यादा नहीं होगा। 500 ग्राम ferrous sulphate ले लो 19% वाला, जिसको लोहा भी बोलते हैं, पाँच सौ पचास रुपये किलो आता है ये, तो पच्चीस रुपये इसका खर्चा आएगा। एक किलो magnesium sulphate ले लो M G S O four, चालीस रुपये किलो के करीब आता है, और एक किलो urea. ये एक एकड़ में आपने डेढ़ सौ लीटर पानी में स्प्रे कर देना है, इसी समय स्प्रे कर देना है। अब एक स्प्रे करने से आपका खेत दूसरे खेतों से अलग ही दिखेगा, इसकी चाल ही अलग होगी, निराली होगी। अगर पौधों की संख्या में थोड़ी सी कमी है तो भी कवर अप हो जाएगा। आपकी अच्छी पैदावार की कामना करते हुए इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अपनी फसल का ध्यान रखें। Thank you.